Hello everyone, welcome to yet another video of Khel Tantra. दोस्तों, भारतीय फुटबॉल टीम अब 23 ऑफ मार्च को Bahrain के खिलाफ एक friendly match खेलने वाले हैं। Bahrain की अगर आप बात करें तो एशिया के one of the top football playing nations में से एक Bahrain को माना जाता है। इसी के साथ अगर आप इंडिया और Bahrain के रिसेंट मुकाबलों पर नजर डालेंगे तो यहाँ पे Bahrain ही वो टीम थे जिसने भारत को afc asian cup 2019 से बाहर किया था। तो गाइस, आने वाले मैच में क्या भारत फिर से Bahrain के आगे घुटने टेकेंगे या Bahrain को यहाँ पे हार का सामना करना पड़ेगा, वो देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। Today's video is sponsored by OneFootball. OneFootball is the best footballing app available in the market and it is absolutely free. You can get all the latest update from the latest happenings in Indian football and the world football in just one tap. Yes guys, from the latest match live score, live player updates to fixtures and all the latest transfer news, OneFootball has them all. It has the information of 200 different footballing leagues in 12 different languages and it is the only football app in my phone right now. It is the source of my footballing knowledge, and so guys, make sure to download the app from the links given in the description. Thank you so much OneFootball for sponsoring the video. दोस्तों, इंडियन टीम के रिसेंट स्क्वाड की बात करें तो इस टीम में कई नए चेहरे हैं। वीपी सुहेर, होर्मीपम रुइबा जैसे प्लेयर्स के लिए ये मैच बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इंडियन टीम के सभी प्लेयर्स हाल ही में आईएसएल खेल के आए हैं, तो गाइस मैच शार्पनेस प्लेयर्स में रहेंगे और ये इंडियन टीम के लिए फायदेमंद साबित होंगे। लेकिन गाइस दूसरी तरफ अगर आप देखें तो इन प्लेयर्स ने एक साथ ज्यादा वक्त नहीं बिताए हैं। कुछ प्लेयर्स डायरेक्टली आईएसएल के फाइनल खेलकर इंडियन टीम को ज्वाइन करेंगे, तो गाइस तालमेल में वो कमी हमें फील्ड पर देखने को मिल सकते हैं। इगर स्टिमाच को इन ग्रुप ऑफ प्लेयर्स के साथ बहुत कम समय मिला और इसीलिए it will be interesting to watch this players against Bahrain. One of the major setback for Indian team is the absence of Sahal Abdul Samad and Sunil Chhetri. Bahrain के खिलाफ मैच में टीम में सुनील छेत्री के अनुभव की जरूरत होंगे और गाइस साहल के स्किल्स भी काम में आने वाले थे, लेकिन अब भारतीय खिलाड़ी को इन दोनों प्लेयर्स के बिना ही कोप अप करना पड़ेगा क्योंकि साहल और चेत्री इंजरी के कारण टीम के साथ Bahrain नहीं जा सके। दोस्तों, ये मैच दो तरीके से इंडियन टीम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर इस मैच में इंडिया Bahrain को हराते हैं then they will send a strong warning to all those developing football playing nations. China जैसे टीम्स इस जीत के साथ खुश नहीं होंगे और गाइस इसी के साथ साउथ एशियन कंट्रीज भी भारत से चौकन्ना रहने की कोशिश करेंगे क्योंकि गाइस साउथ एशिया में अब सिर्फ भारत ही एकमात्र टीम है who is rubbing shoulder to shoulder with the power houses of Asia. Secondly, ये जीत इंडियन टीम को अपकमिंग afc asian cup qualifiers में काफी हौसला देंगे क्योंकि guys Bharat afc asian cup के रेगुलर एंट्रेंस बनना चाहते हैं और स्टेज पर Bahrain के खिलाफ जीत टीम को बहुत मोटिवेट करेंगे। अगर भारत Bahrain को हराते हैं then it will pave the way for more friendlies with strong opponents. जी हाँ, इस जीत के बाद यूरोप, एशिया, अफ्रीका और इवन अमेरिका के कई कंट्रीज इंडिया के खिलाफ friendly match खेलने में इंटरेस्टेड होंगे।
सो गाइस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है ये इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से। वही अगर आप Bahrain की बात करें तो guys they have already started training at Al Ahli club stadium in Jinji. World Cup qualifier से बाहर होने का एक मेजर सेटबैक के बाद अब Bahrain एशियन कप के क्वालिफायर्स में खेलेंगे और Bahrain के ग्रुप में तुर्कमेनिस्तान, बांग्लादेश और मलेशिया होंगे। Although it looks like an easy group to Bahrain but they are not taking those teams lightly और इसीलिए इस महीने भारत, बेलारूस और बुरुंडी के खिलाफ देश के फुटबॉल फेडरेशन ने फ्रेंडलीज अरेंज किया है। Bahrain टीम की अगर आप बात करें तो इस टीम के ज्यादातर प्लेयर्स अपने देश के नेशनल लीग में ही फुटबॉल खेलते हैं। हालांकि प्लेयर्स लाइक अब्दुल्ला यूसुफ जो कि चेक रिपब्लिक के हैवीवेट स्लाविया प्राग के लिए खेलते हैं, वो आने वाले मैच में एक मेजर थ्रेट के कारण हो सकते हैं। इस फॉरवर्ड खिलाड़ी ने चेक लीग में गोल स्कोर किए हैं तो गाइस जाहिर सी बात है इंडिया के खिलाफ he won't let go any opportunities. तो guys what kind of match can we expect from the Indian team? FIFA ranking में इस वक्त Bahrain 89th position में है और अगर आप दोनों टीमों के प्लेयर्स के क्वालिटी के ऊपर बात करें तो यहां पे भी Bahrain ही बाजी मार लेंगे। इंडियन टीम इस मैच में एक कंपैक्ट डिफेंस के साथ खेल सकते हैं। They will not park the bus, लेकिन guys Bahrain will definitely be the attacking team in the upcoming match. भारतीय टीम को सेट पीसेस जैसे फ्री किक, कॉर्नर्स के फुल ऑन फायदा उठाना होगा और गाइस काउंटर में there will be opportunities for Indian team जिसको इंडियन टीम फायदा उठाना चाहेंगे। We have pacey legs in players like Manvir Singh और guys Naorem Roshan Singh is one of those player who has shown his ability to score a goal from the set pieces. So guys big big occasion for this youngsters coming ahead. दोस्तों Bahrain के खिलाफ ये फ्रेंडली 9:30 पीएम से शुरू हो जाएंगे और guys whether or not spectators be allowed in the stadium इस बात को लेकर Bahrain फुटबॉल एसोसिएशन ने कोई भी डिसीजन नहीं लिया है। So don't be surprise if you see empty seats in the Mubarak stadium जहां पे ये मैच खेला जाएगा। सो गाइस इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। If you enjoyed the video don't forget to subscribe to the channel. मिलते हैं नए वीडियो में। Until then stay safe, stay healthy, अलविदा।